दोस्तों आपका स्वागत है चमतकारी टोटके में। दोस्तों नीन तो सभी को प्यारी होती है। अगर कोई उल्टा सोता है तो वो भोगी है। दाहिने करवट सोता है तो वो रोगी है। वहीं अगर बाव करवट सो जाए तो निरोगी है। चारो दिशाओं में सोने के अनुकूल और प्रतिकूल प्रभाव पढ़ते हैं। आईए जानते हैं इनके बारे में, पूर्व दिशा में सिर रखकर सोने से विद्या प्राप्त होती है, दक्षिन में सिर रखकर सोने से धन लाब और आरोग्य लाब होता है, पश्चिम में सिर रखकर सोने से प्रबल चिंता होती है, वहीं उत्तर में सिर रखकर सोने से मृत् दोस्तों याद रखें कि मस्तक और पाउं की तरफ दीपक नहीं रखना चाहिए, दीपक रखें भी तो दाई या बाई तरफ रखें, संध्याकाल में नहीं सोना चाहिए, बेड पर बैठे बैठे निद्रा नहीं लेनी चाहिए, द्वार के चोखट पर मस्तक रखकर नींद ना लें, हिरदय पर, छाती पर, हाथ रखकर ना सोएं, वहीं बीम के नीचे ना सोएं, पाउं की ओर बेड उचा हो तो अशुब है, केवल चिकित्सी उपचार के लिए इसकी छूट है, बेड पर बैठ कर खाना पीना अशुब माना जाता है, वहीं दोस्तों अगर आपके जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जुड़े रहें चमतकारी तोटके के साथ